कल से आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहा है DFCCIL का, तो आपको पता है कि इसमें पूरा का पूरा सी बी टी वन जो है नॉन टेक हो रहा है। सौ क्वेश्चन आने वाले हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे थे कि सर एक वीडियो बना दो जिसमें आप बता दो कि हाँ सर कैसे अटैम्प्ट करना है पेपर को, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, टेक्निकल नहीं होगा। सी बी टी वन में पूरा का पूरा नॉन टेक्निकल है, तो अटैम्प्ट कैसे करेंगे पहले वो बात कर लेते हैं, क्योंकि वही ज़रूरी है आपके लिए, है ना। जब आपके सामने कल एग्जाम खुलेगा तो आपको पता होना चाहिए क्या क्या चीज़ें आ रही है, है ना, वो आपको पता होना चाहिए। तो Dedicated Freight Corridor Corporation of India की तरफ से फॉर्म था, आपको पता ही है। फर्स्ट स्टेज जो है सीबीटी वो consist of hundred multiple choice question है, है ना। एक क्वेश्चन एक नंबर का है, एग्जाम ड्यूरेशन जो है वो 90 मिनट है। तो टाइम बहुत दिया हुआ है, टाइम ऐसा नहीं कि कम है, है ना। 90 मिनट में अगर आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं वो भी ऑब्जेक्टिव, तो टाइम is sufficient, but आपको मैनेजमेंट करना होगा सही से। जो सिलेबस है या एग्जाम पैटर्न है वो बात कर लेते हैं। जैसे मैथमेटिक्स जो है या न्यूमेरिकल एबिलिटी आपका 30 नंबर का आ रहा है। जनरल अवेयरनेस यहाँ से आपके 15 क्वेश्चन आ रहे हैं, एक क्वेश्चन एक नंबर का ही है। जनरल साइंस आपके यहाँ 15 क्वेश्चन आ रहे हैं। लॉजिकल रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस के यहाँ से 30 क्वेश्चन आ रहे हैं, यानी कि ये दो बड़ा वेटेज आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। टोटल अगर हम बात करें तो 60 नंबर तो सिर्फ मैथ्स और लॉजिकल रीजनिंग से पूछे गए हैं, ठीक है। नॉलेज अबाउट द रेलवे, ये 10 क्वेश्चन आएंगे यहाँ से, ये बेसिक बेसिक से ही होंगे, इसमें ज़्यादा दिक्कत की वाली आपको बात नहीं है। तो सबसे पहली बात तो आपको ये है कि अटेम्प्ट कैसे करना है, है ना। सीबीटी मोड पेपर है, तो पहले मैं बता दूं आपको, जैसे कुछ चीज़ें जहाँ ज़्यादा टाइम लगेगा वो होगा मैथ्स और रीजनिंग, है ना। बाकी में जनरल अवेयरनेस, साइंस वाला पोर्शन और नॉलेज अबाउट द रेलवेज, ये वाला सिंपल अगर आता है तो टिक करोगे, नहीं आता तो स्किप करोगे, इतना ही है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, सबसे आप पहले जनरल अवेयरनेस को स्टार्ट कर देना, फिर जनरल साइंस और ये मतलब कि पंद्रह पंद्रह तीस और दस चालीस, तो ये चालीस नंबर का पेपर पहले अटेम्प्ट करना। जितनी स्पीड से आप करोगे उतना आपके लिए फ़ायदा होगा, आ, क्योंकि वहाँ पे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। क्योंकि स्टार्टिंग में क्या है, एग्जाम सेंटर में भी थोड़ा होच पोच माहौल होता है, है ना, सीबीटी मोड में, क्योंकि किसी का एग्जाम स्टार्ट होता है किसी का नहीं होता, तो वो एग्ज़ाम के जो वहाँ पे वो ड्यूटी दे रहे होते हैं तो वो बोलते हैं कि इसका एग्ज़ाम स्टार्ट करो, इसका करो, तो वहाँ होच पोच वाली स्थिति होती है। उसको टैकल करने के लिए आप अगर आप सोचो कि पहले मैथमेटिक्स स्टार्ट कर देता हूँ, क्या होगा कि मैथ्स में अगर मान लो कोई टफ क्वेश्चन दिख गया शुरुआत में, पहला ही क्वेश्चन, तो वहाँ आपका कॉन्फिडेंस नीचे आ जाएगा। तो सबसे पहले आप क्या करो, जनरल अवेयरनेस, साइंस और ये वाला पोर्शन, इसको पहले अटेम्प्ट कर लो। उसके बाद रीजनिंग और मैथ्स में से जो आपका अच्छा है, मान लो आपका किसी किसी का रीजनिंग अच्छा होता है, किसी किसी का मैथ्स अच्छा होता है, तो उसको पहले अटेम्प्ट कर लो, है ना। मान लो आपका रीजनिंग है तो रीजनिंग को अटेम्प्ट कर लो पहले, मैथ्स अच्छा है तो मैथ्स को अटेम्प्ट कर लो। आपको पता है कि निगेटिव मार्किंग इन्होंने रखी है कि इतनी है वन बाई फोर्थ, मतलब अगर चार क्वेश्चन आप गलत करते हो तो एक क्वेश्चन सही मार्क्स काट लिया जाएगा, ठीक है। ये बेसिक बेसिक से इन्फॉर्मेशन थी। तो मेरे अकॉर्डिंग तो पहले यही कि करो आप, जितना भी जनरल अवेयरनेस, साइंस और रेलवे, है ना, ये वाला पहले अटेम्प्ट कर लो। बाकी का इन दोनों में जो है तुक्का तो लगाना ही नहीं है, पहली बात, है ना। मैथ्स और रीजनिंग में तुक्का बिल्कुल नहीं चलता कहीं भी।
क्वेश्चन सोल्व करोगे, कॉन्सेप्ट पर रखा है, प्रैक्टिस कर रखी है इनफ, तो आराम से वहाँ क्वेश्चन बनेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। टाइम का बस एक बात ध्यान रखना कि ये तीन जो पोर्शन है शुरुआत वाले, इनमें थोड़ा सा टाइम स्पीड से खींच के चलना है ना, तो फिर आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। और जो भी टाइम बचेगा लास्ट में इन दोनों में इन्वेस्ट कर देना, ठीक है। जो भी क्वेश्चन आता है मैथ्स का, मान लो टफ भी आ गया तो स्किप करते हुए आगे बढ़ना है, है ना। स्किप ऐसा मत करना कि एक ही क्वेश्चन पर टिके रहोगे तो उससे कोई फायदा नहीं होगा, ठीक है। यही मेरे को आपको टिप्स देनी थी, लास्ट मिनट टिप्स मान सकते हो आप इसको, और अगर आप इसको अप्लाई करते हो तो अच्छा एग्जाम जाएगा। और ऑल the best सभी को, अच्छे से एग्जाम देना। हम आपसे बात भी करेंगे कैसा आपका एग्जाम गया है, ठीक है। चलो bye bye, take care and thank you so much.